क्या आपको एक ऐसी जीव के बारे में पता है जो पैदा होते ही इन्विजिवल हो जाते हैं क्या आपको पता है प्रिथी पर एक ऐसी भी प्रजाती है जो अपना शिकार करने के बाद हमेशा के लिए गायब हो जाती है फिर्ट पोजीशन पर आ जाते हैं पानी में रहने वाली एक मच्री जिसका नाम लैप्टोसेफिलस होता है आपने सुना ही होगा कि जब मच्रियां अंडे देती हैं तो अपने अंडे शिकारी मच्रियों से छिपाने की वज़े से उनके कुछी बच्चे सर्वाइब कर पाते हैं लेकिन रेक्टोसेफिलस नाम की यह मच्री छिपने में नंबर वन पर होती है क्योंकि जब यह अंडे से बाहर आते हैं तो तीन महिने तक ऐसे ही ट्रांस्पैरेंट रहते हैं और जब यह तीन मन्त बाद अपनी सुरक्षा खुद कर पाने लायक हो जाते हैं तब यह न मिनट दस मिनट पंदरा मिनट बस लेकिन रीफ इंसेक्ट नाम का यह जीव बीना हिले घंटों तक एक ही जगह पर खड़ा रह सकता है और इनको देखकर आप पता नहीं लगा सकते हैं कि यह रीफ है यह रीफ इंसेक्ट है क्योंकि इनकी बॉड़ी पूरी रीफ की तरह ही होती हैं और इनकी यह ability इनको शिकार बनने से बचाती है मैं आपको बता दूं समुद्र में जितने भी छोटे छोटे शोटे creature होते हैं उन्हें सरवाइब करना बड़ा मुश्किर होता है क्योंकि समुद्र में कोई भी बड़ा जीव इन्हें असानी से शिकार बना सकता है उन्हीं छोटे क्रियेचर मैं से एक प्ग्मी सी होस्स नाम का क्रियेचर होता है। और ये इतने छोटे होते हैं कि इनका साइज सिर्फ 2 संटीमीटर होता है यह सी क्रियेचर जापान, इंडोनेशिया और देखने को मिलते हैं। यह अपनी जादा तर लाइफ प्लांट पर गुजारते हैं और यह अपनी बॉडी शेप और बॉडी कलर प्लांट के अकॉर्डिंग भी चेंज कर सकते हैं सेकेंड नमबर पर आ जाते हैं क्रैब की सबसे खतनार प्रजाती इस प्रजाती का नाम डेकॉरेटर क्रैब है और इसको स्पाइडर डेकॉरेटर के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि यह देखने में थोड़ा-थोड़ा स्पाइडर की तरह देखता है यह क्रैब कैलिपोर्निया, मालदीव्स और थाइलैंड में पाया जाता है इसकी बॉड़ी पर बहुत सारे अन्यूज्यल से बाल होता है अगर यह एक बर किसी प्लाइट पर बैट गया तो कुछ टाइम बाद आप इसे देखना तो छोड़िये धून्ड भी नहीं पाएंगे क्यूंकि थोड़ी देर में यह अपनी बॉड़ी का स्ट्रेक्चर बदल सकता है और एक प्लाइट में कनवर्ट हो सकता है वीडियो में आगे बढ़ने से पहला अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब करना ना भूले यह वर्ड में एक ऐसी प्रजाती है जो हर जगह पाई जाती है बस इनकी प्रजाती में एक डिफरेंस होता है वो होता है इनकी लैंग्वेज का डिफरेंट प्रजाती में डिफरेंट लैंग्वेज लेकिन इन सब का काम सेम ही होता है और यह शिकार करने के बाद शुपने में सब के बाप होते हैं आपने अभी तक गज कर दिया होगा अगर नहीं किया तो मैं आपको 3 सेकंड का time देता हूं मैं इंसान की उस प्रजाती के बारे मैं बात कर रहा हूँ जो एक बार पैसे देने के बाद गाय भी हो जाते हैं उसके बाद ना हमारे पैसे दिखाई देते हैं और ना वो खुद ही दिखाई देते हैं और हां यह वीडियो अपने उन दोस्तों को ज़रूर शेयर करना जो आपके पैसे देने के बाद गाया भी हो गया और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि वीडियो का आपको कौन सा पार्ट पसंद आया